मेरे नौजवान साथियों, नमस्कार। फ्रेंड्स, फिलहाल हम लोग semi science के प्रश्नों को कैसे हल करें इस विषय पर बातें कर रहे हैं और मुझे इस बात की खुशी है कि इस पर आप लोगों ने काम करना शुरू कर दिया है। दोस्तों, मैंने आप लोगों को एक प्रश्न हल करने के लिए दिया था। इनफैक्ट सच पूछे तो मैंने विचार करने के लिए दिया था, जो Mushroom से संबंधित प्रश्न था। मुझे पूरा विश्वास है कि यदि आप मुझ पर विश्वास कर रहे हैं तो आपने इस पर जरूर काम किया होगा। मेरा कंसर्न जरा भी इस बात से नहीं है कि आप सही उत्तर तक पहुंचे या नहीं पहुंचे। मैं इतनी जल्दी सही उत्तर तक पहुंचने की आपसे उम्मीद भी नहीं कर रहा हूं। अगर ये आपने थोड़ा भी काम किया होगा तो मुझे इस बात को लेकर के केवल खुशी होगी कि आपने अब अपने दिमाग का इस्तेमाल करना शुरू कर दिया है। दोस्तों, आपके पास कितनी भी धारदार तलवार क्यों न हो, महाराणा प्रताप की तलवार आपके हाथों में क्यों न आ जाए, लेकिन यदि वह दीवार पर टंगी रहेगी तो किसी काम की नहीं होगी। उसका इस्तेमाल करना होगा। आपको अपने दिमाग का इस्तेमाल करना होगा और करने से पहले इस्तेमाल करना सीखना होगा, अभ्यास में लाना होगा। फिलहाल मैं यही कोशिश कर रहा हूं और आगे मेरे पास बहुत सारे प्रश्न हैं। ये मत सोचिए कि केवल एक दो प्रश्न है, बहुत सारे प्रश्न हैं। शायद उन सारे प्रश्नों की चर्चा मैं कर भी नहीं पाऊंगा 16 जून से पहले, लेकिन फिर भी मेरी कोशिश होगी कि अलग-अलग विषयों के जो प्रश्न हैं उनकी मैं आप सबसे चर्चा करूं। Mushroom, एक बार फिर से दोहराना चाहूंगा कि मैं यहां जो भी बात कर रहा हूं ज्ञान की बातें नहीं कर रहा हूं। मैं उस सहज ज्ञान की बात कर रहा हूं जो हमारे अंदर मौजूद तो है, लेकिन या तो हम उसके बारे में जानते नहीं हैं या हम उनका इस्तेमाल नहीं करते। राइट? Mushroom. मैं आपको अब अपना किस्सा सुना रहा हूं। सच पूछिए तो जब इस प्रश्न को मैंने पढ़ा था तो मैं भी थोड़ा सा चकित हो गया था। मुझे ये प्रश्न प्योर साइंस का लग रहा था, लेकिन मेरे दिमाग ने मुझे तुरंत सुझाया कि अग्रवाल, तुम गांव में रहे हो, याद करो कि Mushroom के बारे में गांव में तुमने क्या-क्या सुना है। अब मैं वे बातें आपको बताने जा रहा हूं जो गांव की भाषा है। Mushroom जब लोग लेकर के आते थे, हमारी दुकान थी, दुकान के पास जब बैठते थे तो आपस में बातचीत भी करते थे। वो कहते थे कि भैया जब Mushroom तोड़ करके लाओ तो ध्यान देना, उसमें बहुत से जो Mushroom होते हैं उनमें जहर होता है। अब वो जहर क्यों होता है उसके वो अपने अपने कारण बताते थे, उस पर हम नहीं जाते। उनमें जहर होता है, यानी कि कुछ Mushroom ऐसे होते हैं जो जहरीले होते हैं। ठीक है। दूसरी बात, उसमें से कुछ लोग ये भी कहते थे कि अगर Mushroom अच्छा मिल गया ना तो जरूर खाना, उससे ताकत आती है। वो ये नहीं कहते थे कि हेल्थ के लिए अच्छी है, वो ये कहते थे कि उससे ताकत आती है। दो तथ्य, जहरीले होते हैं और उससे ताकत आती है। ये दो तथ्य मैंने सुने थे, बस इसके अतिरिक्त और कुछ भी नहीं सुना था, सच पूछिए तो। अब हमारे सामने जो चार विकल्प हैं, इन चारों विकल्पों पर आइए इन दो तथ्यों को इस्तेमाल करके देखते हैं, क्योंकि जो सहज ज्ञान है वो आपको सीधे-सीधे उत्तर नहीं उपलब्ध करा देगा, आपको उनका इस्तेमाल करना पड़ेगा, बहुउद्देशीय तरीके से उनका इस्तेमाल करना पड़ेगा। पहला विकल्प है, कुछ छत्रकों में औषधीय गुण होते हैं। क्या सच में जो मैंने ये सुना कि उसके खाने से ताकत आती है, हम उसे औषधीय गुण से जोड़ करके देख सकते हैं? मैंने इसे जोड़ा, मैंने कहा मैं इस स्टेटमेंट को सही मानता हूं और आप मेरी बात पर विश्वास कीजिएगा, ऐसा ही मैंने किया। दूसरा, कुछ छत्रकों में मनः प्रभावी गुण होते हैं। मनः प्रभावी गुण यानी कि वो आपके दिमाग पर असर डालता है। मैं इसे नहीं समझ पाया। आगे मैं तीसरे विकल्प पर आया, कुछ छत्रकों में कीटनाशी गुण होते हैं। मुझे लगा कि अगर वो जहरीला है, अगर मनुष्य खाने से उससे मर सकता है या मनुष्य को परेशानी हो सकती है, तो कीटनाशक भी ये हो सकता है। तो मैंने इस पर निशान लगा दिया कि नहीं, ये कीटनाशक गुण इसमें होते होंगे। इसके बाद अंतिम विकल्प पर मैं आया, कुछ छत्रकों में जैव संदीप्तशील गुण होते हैं, बायोल्यूमिनिसेंट, ये मैं नहीं समझ पाया था। लेकिन जो संदीप्त शब्द है इसका मतलब है कि वो चमकते होंगे। मुझे बिल्कुल ये ध्यान में आया कि कुछ Mushroom ऐसे होते हैं, आप देखेंगे कि Mushroom सबसे ज्यादा बरसात के दिनों में होते हैं, तो कुछ Mushroom ऊपर से इतने प्यारे होते हैं, इतने कोमल होते हैं कि अगर उन पर पानी की बूंदें टिक जाएं तो वो बिल्कुल चमकते हैं। देखिए, मैं कॉमन सेंस का इस्तेमाल कर रहा हूं, चमकते हैं। तो मुझे लगा कि हाँ, ये चमकते भी होंगे, तो मैंने इसे भी सही माना। अब मैं जाकर के अटक गया, मनः प्रभावी गुण होते हैं इस पर कि अब मैं इसका क्या करूं, क्योंकि विकल्प जो है केवल एक, केवल दो, केवल तीन और सभी चार है। मैंने सोचा कि लेकिन रिस्क तो लेना चाहिए। तो मुझे ऐसा लगा कि जो वस्तु शरीर के लिए आप कह लीजिए कि उपयोगी है, औषधीय गुण होते हैं, और जिनको खाने के बाद हम बेहोश हो सकते हैं, जहरीले हैं, जरूरी नहीं कि जहरीले होने से आप मरी जाएं, जहरीले हैं, इसका मतलब है कि उसका दिमाग पर कुछ न कुछ प्रभाव तो पड़ता ही होगा, मन पर कुछ न कुछ प्रभाव तो पड़ता ही होगा। तो मैंने रिस्क लिया, मैंने कहा कि नहीं, ये भी सही है। और दोस्तों, मैंने निशान लगा दिया सभी चार। और मजेदार बात यह है कि मैं सही था। क्या आप इस तकनीक से, जिसकी चर्चा मैंने अभी की है, क्या अपने लिए कुछ सूत्र निकाल सकते हैं? जी हां दोस्तों, निकाला ही जाना चाहिए। दिमाग को थोड़ी सी तकलीफ देनी पड़ेगी, लेकिन मुझे लगता है कि ये तकलीफ दी जानी चाहिए। अब मैं अठारहवें नंबर के प्रश्न पर आऊंगा।
साइंस के प्रश्न को मैंने जानबूझ कर लिया, दूसरे विषयों के प्रश्न में आगे जाकर के आप सबके सामने रखूंगा, लेकिन साइंस के प्रश्न में इसलिए रख रहा हूं क्योंकि जैसा कि मैंने शुरू में भी कहा था कि साइंस के प्रश्न थोड़ा सा कठिन होते हैं, उनके साथ नहीं जूझना चाहिए, लेकिन semi science के प्रश्नों के साथ आप जूझें, ये मैंने कल के अपने लेक्चर में आपसे कहा था। तो दोस्तों ये है क्वेश्चन नंबर 18। अब आप देखिए कि जब आप इसे पढ़ेंगे तो सच में ऐसा लगेगा कि ये तो बिल्कुल सब्जेक्ट का टॉपिक है और अगर हमने सब्जेक्ट में इसे नहीं पढ़ा है तो हमें इसे हाथ नहीं लगाना चाहिए, हमारे हाथ जल जाएंगे, लेकिन ऐसा है नहीं। अब मैं आपके सामने प्रश्न रख रहा हूं, प्रश्न को सुनिए लेकिन पूरे ध्यान के साथ। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तीन कथन है। फर्स्ट, कुछ सूक्ष्म जीव, सूक्ष्म जीव याद रखिए, बहुत इत्मीनान के साथ आपको पढ़ना होगा, जीव नहीं कह रहे हैं, सूक्ष्म जीव माइक्रो, जल के क्वथनांक से ऊपर के तापमान वाले वातावरण में पनप सकते हैं। जल के क्वथनांक यानी कि पानी कितने डिग्री सेंटीग्रेड पर उबलता है, ये तो बहुत ही सामान्य सा प्रश्न है, इतना तो आप जानते होंगे कि कितने सेंटीग्रेड पर उबलता है और कितने सेंटीग्रेड पर जम जाता है। 100 पर उबलता है और 0 से नीचे जाने पर जम जाता है, 0 पर भी जम जाता है। दूसरा कथन, कुछ सूक्ष्म जीव, वही माइक्रो के बारे में बात कर रहा है, देखिए, जल के हिमांक से नीचे के तापमान वाले वातावरण में पनप सकते हैं। हिमांक वही क्वथनांक के बिल्कुल विपरीत, जहां पानी उबलने लगे क्वथनांक और जहां पानी जम जाए हिमांक, हिम अंक यानी कि वह अंक जो पानी को हिम में तब्दील कर दे, बर्फ बना दे, हिमांक, फ्रीजिंग पॉइंट। और तीसरा है, कुछ सूक्ष्म जीव 3 से कम पीएच वाले अत्यंत अम्लीय वातावरण में पनप सकते हैं। ये जो 3 पीएच है, हो सकता है कि ये आपको थोड़ी सी दिक्कत में डाल दे, लेकिन साइंस कुछ ना कुछ तो भाई आप पढ़ेंगे ही, और इतना तो पढ़ना भी चाहिए। आजकल शुद्ध वाटर, शुद्ध जल, शुद्ध जल, आरओ वगैरह की बड़ी चर्चा है, उसमें हमेशा पीएच की चर्चा होती है। पीएच यानी कि पोटेंशियल ऑफ हाइड्रोजन, आपके पानी इतना पीएच का होना चाहिए। चलिए हम उसको अगर नहीं समझ पाए कि ये पीएच क्या है, पीएच 3 से कम पीएच क्या होता है, तो आपकी मदद के लिए देखिए इसी वाक्य में क्या, किस शब्द का इस्तेमाल किया गया है, अत्यंत अम्लीय वातावरण। अत्यंत अम्लीय वातावरण यानी कि वो जो पानी है वो उसमें बहुत ज्यादा अम्ल है, अम्ल है, बहुत ज्यादा अम्ल है, उसमें पनप सकते हैं। और ये तीनों की तीनों चीजें कही गई हैं माइक्रो ऑर्गेनिज्म के बारे में, सूक्ष्म जीवों के बारे में। क्या आप सच में इस प्रश्न को हल कर सकते हैं? क्या जहां 100 डिग्री से ज्यादा, 100 डिग्री यानी कि 100 डिग्री सेंटीग्रेड से ज्यादा तापमान होता है, वहां कोई जीव होता ही नहीं होगा? सूक्ष्म जीव जिसे हम माइक्रोस्कोप से देख सकते हैं, पनप सकते हैं कि नहीं पनप सकते हैं? उनमें क्षमता होती है, वो बिल्कुल पनप सकते हैं। क्यों नहीं पनप सकते? वो नहीं मरेंगे वो। इसके बाद है कुछ सूक्ष्म जीव जल के हिमांक से नीचे के तापमान पर। अंटार्कटिका वाले क्षेत्रों में जहां इतना कम तापमान होता है, क्या सूक्ष्म जीवी नहीं होते होंगे? होते होंगे ना। कॉमन सेंस लगाइए। आपका जब रेफ्रिजरेटर होता है वो 0 डिग्री पर जब रहता है तो क्या उसमें कुछ जीव नहीं पनपते? कहा जाता है कि उसकी सफाई होते रहनी चाहिए क्योंकि उसमें जीव पनप जाते हैं, यानी कि यहां भी होता है। तीसरा है अम्लीय वातावरण। एक समुद्र है जिसका पानी बहुत खारा है, क्या वहां सूक्ष्म जीवी नहीं होंगे? सोच करके देखिए, समुद्र में कॉमन सेंस लगाइए तो आपको लगेगा कि नहीं, ये जो सूक्ष्म जीव होते हैं ये तो बड़े कमाल के होते हैं और ये कहीं भी पनप सकते हैं। यानी कि यहां भी यदि आप अपने दिमाग का थोड़ा सा इस्तेमाल करेंगे तो आप कहेंगे कि नहीं, सभी तीनों स्टेटमेंट सही हैं। दोस्तों, ये मैंने कुछ बातें की हैं, आप इन सब पर विचार करें और घबराएं मत। अभी आपको नहीं सूझेगा, लेकिन आप अपने दिमाग को धीरे-धीरे उस स्तर पर ला सकेंगे। अगर प्रैक्टिस करेंगे तो आपको ये बातें सूझने लगेंगी। तो दोस्तों, इस विषय के बारे में बस इतना ही। इसी के साथ ही आज के इस डेली ऑडियो लेक्चर को अब यहीं समाप्त करता हूं। नमस्कार।